नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है संस्कृत प्रत्यय फॉर ऑल क्लासेस। इस वीडियो में बच्चों आपको Anandam Sanskrit Vyakran class 8 की एक्सरसाइज सॉल्व की हुई ज़रूर मिलेगी, लेकिन जो संस्कृत के प्रत्यय समझाने जा रही हूँ वो तो आप सभी बच्चों के लिए है और उसका समझाने के लिए कोई बुक रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप Anandam Sanskrit व्याकरण देखकर ये मत देखिएगा कि यहाँ पर प्रत्यय पता नहीं कैसे समझाए गए हैं। आप ज़रा वीडियो में अंदर तक डिटेल तक समझिए प्रत्ययों को किस प्रकार बहुत ही इजी वे में समझाया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ती हूँ। सबसे पहले मैं आप सबको बता दूं बच्चों प्रत्यय होते क्या हैं। अगर हिंदी में भी आपने वीडियो देखा होगा मेरा मेरे चैनल पर, तब भी मैंने यही बोला था जो आज बोलने जा रही हूँ कि प्रत्यय वो शब्द होते हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं। हाँ, वहां पर मानव में ता जोड़कर मानवता बना दिया था। आज संस्कृत में जब हम बात करेंगे, वैसे तो ता यहाँ भी जुड़ेगा, आपने आगे स्त्री प्रत्यय पढ़ने हैं, टाप प्रत्यय पढ़ना है, तो वहां भी ऐसे ही होगा। चलो अभी फिलहाल मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर प्रत्यय तीन प्रकार के हैं, Krit Pratyay, तद्वित प्रत्यय और स्त्री प्रत्यय। Krit Pratyay कौन से होते हैं? जो धातुओं में जुड़ते हैं, ठीक है। और तद्वित प्रत्यय कौन से होते हैं? जो संज्ञा, सर्वनाम आदि शब्दों में जुड़ने वाले होते हैं, ठीक है। और स्त्री प्रत्यय कौन से होते हैं? जो पुल्लिंग शब्दों में लगकर स्त्रीलिंग शब्द बनाते हैं। अब कैसे बनाते हैं चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपके सामने है <clears throat> सबसे पहले है बच्चों Krit Pratyay की अगर हम बात करते हैं ना, तो Krit Pratyay में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सबसे पहले कत्वा प्रत्यय। आज तक आपने बुक एक्सरसाइज में बहुत बार देखा होगा, आपसे पठित्वा, हसित्वा ऐसे करके वर्ड पूछे जाते हैं जिसमें से बच्चों को बताना होता है कि इसमें प्रत्यय कौन सा है। तो आज आपको सिखा रही हूँ कत्वा प्रत्यय। बहुत आसान ट्रिक है, ध्यान से सुन लीजिए। अगर किसी भी शब्द के अंत में आपको तवा, जटवा, जध्वा ऐसे वर्ड्स दिखाई दे जाएं तो समझ लीजिएगा वहां पर कत्वा प्रत्यय है, ठीक है, समझ में आ गया। अगर किसी भी शब्द के एंड में आपको कहीं पर आधा त व के साथ आ की मात्रा त्वा, ट्वा और ध्वा नजर आ रहा है तो आप सीधा वहां पर कत्वा प्रत्यय लिख देंगे, ठीक है। जैसे मैं वर्ड बोल रही हूं मिलित्वा, जैसे मैं वर्ड बोल रही हूं लिखित्वा, जैसे मैं वर्ड बोल रही हूं धावित्वा, तो त्वा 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 नजर आ रहा है आप सबको, साउंड आ रहा है पीछे त्वा का, तो आपको सिर्फ वहां पर क्या कर देना है, कत्वा प्रत्यय बोल देना है। ओके, क्लियर। चलिए आगे बढ़ती हूँ। कत्वा प्रत्यय के बाद तुम लेप प्रत्यय। तो सबसे पहले मैं लेप प्रत्यय की अगर आपके सामने बात करूं तो कोई भी धातु ले लीजिए, उससे पहले अगर उपसर्ग आ जाए ना तो कत्वा ना लगकर वहां पर लेप लगता है। और लेप में एंड में लेप का आप देख लीजिएगा य सेंस रहेगा लास्ट में। लेप प्रत्यय कहीं भी आपको दिखाई दे जाए, अगर मैं उपगम्य वर्ड बोल रही हूं तो वहां पर य आ रहा है लास्ट में, तो वो समझ लेना लेप प्रत्यय है। अगर मैं आगम्य वर्ड बोल रही हूं जिसका अर्थ होता है आकर, पीछे य आ रहा है आगम्य में, देखिए आगम्य य आया पीछे, समझ लेना यहाँ पर लेप प्रत्यय है। अगर मान लीजिए मैंने वर्ड बोला आधाये, जिसका अर्थ क्या होता है लेकर, य आया तो य यहां भी पीछे नजर आ गया, वहां पर लेप प्रत्यय होगा बच्चों। उसके बाद है आगे आपका, क्योंकि ये इसलिए समझाना जरूरी है क्योंकि जब मैं एक्सरसाइज करवाऊंगी तब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तुमुन प्रत्यय अगर शब्द में आपको तुम नजर आ जाए कहीं पर, लास्ट में कहीं भी लिखा हुआ तुम नजर आ जाए, तुम नजर आ जाए या धुम नजर आ जाए तो तुमुन है। कैसे? अगर मान लो मैंने पट्टी तुम लिख दिया यहाँ पर, मान लो पट्टी तुम वर्ड नजर आ गया तो तुम नजर आ रहा है, तो यहां भी तुम नजर आ जाए, तुम नजर आ जाए द्रष्टुम का, या धुम नजर आ जाए लब्धुम का, तो वहां पर चुपचाप आंखें बंद करके आपने कह देना तुमुन प्रत्यय है, ठीक है। तुमुन प्रत्यय का तुम जो है ना वो शेष रह जाता है, बाकी उ और न वर्ण का लोप हो जाता है, ठीक है। तुमुन का तुम रह जाएगा हमारे पास, जो मुंह का उ है वो भी गायब और पीछे का जो न है वो भी गायब, इन दोनों को कर देंगे हम गायब और वहां पर सिर्फ तुम वर्ड रह जाएगा। मान लीजिए आपके सामने वर्ड है धावी तुम, धावी तुम ये वर्ड है। चलिए बताइए फटाफट से इसमें कौन सा प्रत्यय है, तो कोई भी बच्चा बता देगा क्योंकि मैडम ने बताया था तुम प्रत्यय पीछे रह जाए तो वहां पर तुम उन प्रत्यय होगा, ठीक है। और धावी तुम का मतलब क्या होता है, दौड़ने के लिए, तो यहाँ पर के लिए के सेंस में प्रयोग होगा। जिस प्रकार मैंने पीछे समझाया लेप प्रत्यय, तो लेप प्रत्यय में पीछे क्या बच जाता है बच्चों, य बच जाता है। अब साथ साथ समझाती चली जा रही हूँ आपको फटाफट। कत्वा प्रत्यय, उसमें त्वा बच जाता है पीछे, जिसका अर्थ होता है करके, तुम उनका अर्थ होता है के लिए। चलो आगे देखते हैं कौन सा प्रत्यय आया हमारे सामने। नेक्स्ट प्रत्यय है हमारे सामने कत प्रत्यय, ठीक है। अब कत प्रत्यय में क्या है, अगर किसी शब्द के अंत में आपको क्या दिखाई दे रहा है, त, थ, न, ट, ड, ये पांच वर्ण अगर आपको किसी शब्द के एंड में दिखाई दे रहे हैं ना, त, थ, न, ट, ड, ये सब दिखाई दे रहे हैं तो समझ लेना वहां कत प्रत्यय है। अब जैसे चित्त है, त दिखाई दिया, लब्ध है, ध दिखाई दिया, स्थित है, त दिखाई दिया। तो जहां भी आपको एंड में ये वर्ड नजर आ जाए तो वहां पर कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? कत प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। क्तवतु प्रत्यय की बात हो रही है आगे। क्तवतु प्रत्यय की बात में कत प्रत्यय और क्तवतु दोनों एक जैसे हैं, दोनों में समानता है। अगर किसी शब्द के अंत में मैंने कत में समझाया था त, द, न, ड, ट नजर आ जाए, यहाँ पर तवान, ध्वान, नवान, ढवान, टवान, यानी कि उन्हीं वर्णों के अंत में अगर वान लगा नजर आ गया तो समझ लेना वो क्तवतु प्रत्यय है। क्तवतु प्रत्यय है। धातु है प्लस क्तवतु। अब धातु है चल, उसमें क्तवतु प्रत्यय जोड़ा, पुल्लिंग में बन जाएगा चलितवान, स्त्रीलिंग में चलितवती, नपुंसक लिंग में चलितवत। इसी तरह पत धातु है, क्तवतु प्रत्यय अगर पुल्लिंग में बनाना है तो बनेगा पतितवान, स्त्रीलिंग बनाना है तो पतितवती और नपुंसक लिंग बनाना है तो पतितवत। तो तीनों लिंगों में रूप इस प्रकार चलना है, ये याद रख लीजिए आप। मैं प्रयोग आपको विधि करके बता रही हूँ, देखो इसमें प्रयोग कैसे करना है। देखो वर्ड है रामय विद्यालयम अगच्छत। अब क्तवतु प्रत्यय जोड़ना है हमें, किसके अकॉर्डिंग जोड़ेंगे? रामय। अब राम जो है वो क्या है? प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द है, विद्यालयम को तो छेड़ना ही नहीं है। पुल्लिंग है राम, एक वचन है। अगच्छत को देखो क्या है, अगच्छत भी प्रथम पुरुष में एक वचन है, है। अब कर्ता के अनुसार क्रिया का प्रयोग होना है, सिर्फ आपको ध्यान देना है एक विभक्ति पे, एक ध्यान देना है वचन पे, वचन कौन सा है, ठीक है। अब क्तवतु प्रत्यय जब लगाना है, रामय विद्यालयम अगच्छत, गम धातु का प्रयोग किया अगच्छत में तो गम धातु लगा दी, ठीक है। मैडम ने सिखाया था पुल्लिंग में प्रयोग कैसे करना है गम का, गतवान, ठीक है। प्रथम प्रथम है आपका, प्रथम पुरुष है, पुल्लिंग है, एक वचन है। अब ऊपर अगर मैं दिखाऊं आपको टेबल यही, अब देखिए अगर ऊपर पुल्लिंग में मैंने आपको सिखाया था कोई भी धातु दे दी जाए वहां पर वर्ड कैसे बनना है, चलितवान। धातु तो चलित लगा दी, यहाँ धातु कौन सी है, गत धातु है, गम धातु है, और गम धातु का बनेगा कैसे, गत, और पुल्लिंग में रूप कैसे चलेगा, गतवान, हो गया। आगे है तव्यत प्रत्यय। तव्यत में से अगर बच्चों आप त हटा देते हैं तो शेष बच जाता है तव्य। तव्यत में एंड में से अगर आप त हटा दो, ये त को हटा दो, क्रॉस कर दो, पूरा वर्ड क्या बचा, तव्य। तीनों लिंगों में रूप सुन लो किस तरह चलना है इसका, तव्य स्त्रीलिंग में तव्या और नपुंसक लिंग में तव्यम, और तव्य की जगह ट भी अगर जुड़ जाए, टव्य टव्या टव्यम, तो पुल्लिंग में रूप बनेगा। अगर कर्तव्य स्त्रीलिंग में बना कर्तव्य और नपुंसक लिंग में बना कर्तव्य। क्लियर? चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट, <clears throat> अब आपकी एक्सरसाइज सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, जितना भी आपको समझाया गया उसके अकॉर्डिंग। अधोलिखितानाम शब्दानाम प्रकृति प्रत्यय विभागम कृत्वा लिखित। सबसे पहले खादित्वा, पीछे त्वा आया, चुपचाप वहां पर क्या कर देना है, खाद धातु लगानी है, कत्वा प्रत्यय लगा देना है। इसी प्रकार सब में ऐसे ही करना है आपने। खाद धातु कत्वा प्रत्यय, त्यज धातु कत्वा प्रत्यय, लिख धातु कत्वा प्रत्यय, ठीक है। अगर मान लो आपके सामने आ गया परित्यज्य वर्ड, संपठ्य वर्ड, अब क्या करोगे, पता है पीछे मैडम ने सिखाया था य लगाओ तो कौन सा प्रत्यय होगा, ल्यप प्रत्यय। सम प्लस पठ प्लस ल्यप, परि प्लस त्यज प्लस ल्यप प्रत्यय। परिभुए य आ गया पीछे, सिखाया क्या था, परि प्लस भू अलग करके प्लस ल्यप प्रत्यय अलग कर देंगे। विहस्य में भी ऐसे, क्लियर। आगे है सेकंड क्वेश्चन, कतवा प्रत्यय जोड़ना है आपको और एक वाक्य बनाना है। एक वाक्य बनाकर आपको दिया हुआ था, मैंने नीचे भी लिख दिया, मुग्धा क्रीडती, मुक्ता खेलती है, सा लेखम लिखती, वह लेख लिखती है। अब आपको क्या करना है, मुग्धा क्रीडित्वा लेखम लिखती, इस तरह जोड़ के बनाना है कि मुग्धा खेलकर लेख लिखती है, ठीक है। अगले पेज पे चलते हैं। रमा चित्रम दृष्ट्वा रचयति, रमा चित्र देखकर रचती है यानी कि बनाती है। सीता धावित्वा हस्ती, सुकेशैल सुलेखम लिखित्वा पठती, बालिका जलम पीत्वा खेलती। चलिए आगे, लेप प्रत्यय जोड़कर आपको रिक्त स्थान भरने हैं, तो लेप प्रत्यय जोड़ते चले जाइए। उप प्लस गम प्लस लेप दिया हुआ है, क्या कर दोगे, सीधा उपगम्य लगा देना, प्रणम्य लगा देना, आदाय लगा देना, उपविश्य लगा देना, उपहास्य लगा देना। इसीलिए सबसे पहले मैंने आपको समझा दिया था ताकि दिक्कत ना आए। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर है, मंजूषा पदानी चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्य। मंजूषा से पदों को चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो बालक आसिंदका आसिंदिकायाम उपविश्य पठती, उपविश्य मतलब बैठकर पढ़ता है। पिता निरीक्ष्य फलानी क्रीणाति, पिता निरीक्षण करके फलों को खरीदता है। विशालय हसित्वा वदति, विशाल हंसकर बोलता है। माता बालक को भोजन देकर जाती है, तो दत्वा आ गया, ठीक है। इसी प्रकार से आगे भी आपको फिल करके दे दिए गए हैं। अब हम करेंगे तुमुन प्रत्यय की एक्सरसाइज। तुमुन प्रत्यय की एक्सरसाइज में गौरवे भोजनम, खाद धातु दी हुई है, तुमुन प्रत्यय लगाना है। मैंने कहा था आपको क्या करना है, उ भी हटा देना है, न भी हटा देना है, सीधा खादी तुम लगा देंगे। दृश्य में द्रष्टुम, आ प्लस नी यानी कि आने तुम, लाने के लिए, है ना। पठ का पठितुम, भ्रम का भ्रमितुम, रक्ष का रक्षितुम लगा दिया। चित्र को देखकर मंजूषा की सहायता से वाक्य पूरे करने हैं, तो माता फलानी क्रेतुम आपनम गच्छति, बालिका पठितुम विद्यालयम गच्छन्ति, जना तरतुम तरनतालम गच्छन्ति, वयम खादितुम भोजनालयम गच्छामः, अहम शीघ्रम गृहम गन्तुम इच्छामि, सा पत्रम लेखितुम इच्छति। उसके बाद मंजूषा में दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है आपको, यानी कि मैंने आपको बॉक्स में जो भी वर्ड्स दिए हुए थे उसके अकॉर्डिंग फिल करके आपको दे दिया गया है, ठीक है।
तो यहाँ पर तुमुन प्रत्यय की एक्सरसाइज होती है फिनिश। आगे बढ़ते हैं क्रियाकलाप यानी कि एक्टिविटी की तरफ, जिसमें चित्र देखकर पांच वाक्य लिखने थे, वो भी आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, आप उनको देख लीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद है क्तवतु प्रत्यय, जो अभी आपको समझाया है, सेम कत प्रत्यय की तरह चलेगा, सिर्फ वान लग जाएगा। तो हम अब इसकी एक्सरसाइज करते हैं क्तवतु प्रत्यय की, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने बालऊ सिंगम। अब बालऊ कितने हैं, द्विवचन है, तो हम कौन सा ऑप्शन चुनेंगे, दृष्टवंतो। ठीक है, उसके बाद प्रथमा विभक्ति में हम सेकंड वाला चुनेंगे। बालिका क्रीड़ा क्षेत्रे, अब बालिका बहुवचन है, है ना, क्रीड़ा क्षेत्र खेल के मैदान में कौन सा आ जाएगा, लास्ट वाली ऑप्शन धावितवंत है, बहुवचन। ओके, उसके बाद जनाहा ज्यादा है ना, बहुवचन है। परस्परम वार्ताः कृतवन्तः। युवाम कार्यालयम, अब युवाम है यानी कि तुम दोनों, अब क्या आ जाएगा, गतवंतो। वयम अध्यापकम यानी कि हम सब, वयम में कथितवंत है, बहुवचन हो गया। सा यानी कि लड़की के लिए आ गया। विद्यालयम गतवती आ गया। चलिए आगे, स्त्रीलिंग में परिवर्तन करना है। स पठितवान, तो स्त्रीलिंग का रूप कैसे बन बदल जाएगा पठितवान का, सा पठितवती। तौ गतवंतों का ते गतवत्यो, क्योंकि सा ते ता स्त्रीलिंग में, ते खादितवंत है, ता खादितवत्य। ठीक है, आगे देखते हैं। बालय हसितवान, बालिका हसितवती, पुत्र दृष्टवान, पुत्री दृष्टवती, युवकौ श्रुतवंतो, युवत्यो श्रुतवत्यो। चलिए थर्ड क्वेश्चन है आपके सामने, छात्रा पुस्तकानि पठितवंता, यानी कि क्तवतु प्रत्यय के प्रयोग से रिक्त स्थान बने, क्तवतु प्रत्यय लगाना है। अब यूयम तुम सब की बात हो रही है, यूयम दुग्धम बहुवचन में पीतवंत है, अहम शिक्षकम मैं एक वचन की बात हो रही है, नमितवान। उसके बाद चोराह धनानी, अब चोर बहुत सारे हैं, चोरितवंत है बहुवचन में आ जाएगा। बालक है, अब एक वचन है, पुल्लिंग है ना, मातु समृतवान, ते लेखम लिखितवंत है, ता प्रातः भ्रमितवत्य। अब आगे आ जाइए कत प्रत्यय, यानी कि भूतकाल के अर्थ में धातु के साथ लगता है कत प्रत्यय, और कत प्रत्यय का पीछे क्या बच जाता है, अकेला त बच जाता है, और इसका प्रयोग याद रखिएगा कर्मवाच्य और भाववाच्य में होता है। ठीक है, जैसे अभी हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, एतानी वाक्यानि ध्यानेन पठत, इन वाक्यों को आप ध्यान से पढ़ो। रामेन पाठय पठितै, लत्या पाठाउ पठितो, गुरुना पाठा पठिता, यानी कि रामेन, राम पुल्लिंग था तो पठिता आ गया, लत्या थी तो पठिताऊ, दो पाठ थे ना, तो गुरुना पाठा पठिता, रामेन कविता पठिता, मया कविते पठिते, फिर तवया कविता पठिता, मया प्रश्न पृष्ठ, तवया प्रश्नो पृष्टौ, भवता प्रश्नः दृष्टः, तेन उचितम उक्तम। चलिए अब देखते हैं कि निर्दिष्ट धातु के साथ कत प्रत्यय जोड़ते हुए रिक्त स्थान कैसे पूरे करें। पहला है छात्रेन पत्रम। अब कत प्रत्यय में क्या करना है, आपको सिर्फ लिख दिया हुआ है तो आपको क्या कर देना है, कत प्रत्यय में लिखितम बना देना है उसका, है ना।
उसके बाद मेया त्रीनी आमरानी खादी तानी। उसके बाद बालकई श्लोका पठिता। उसके बाद हाँ अस्माभि जंतुशाला दृष्टा, तेन कविता समृता मेया हसित। ठीक है बच्चों, क्लियर। चलिए आगे देखते हैं। उचित कत प्रत्यय से क्रियापद चुनने हैं आपको। मेया सूर्य, अब सूर्य एक वचन है तो दृष्टा हो गया। मात्रा बालिका सुप्ता, पाचकेन भोजनम पहली ऑप्शन हो गई पक्वम, चोरेन धनम चोरितम। उसके बाद कत प्रत्यय के प्रयोग करके तीनों लिंगों में एक वचन रूप लिखना है। ठीक है, लिख देंगे। याच प्लस कत याचित है, और अगर हम स्त्रीलिंग में लिखे हैं जाचिता, और नपुंसक लिंग में याचितम। इसी प्रकार से बाकी है चिंतित है चिंतिता चिंतितम, उसी प्रकार सेवित है सेविता सेवितम, पतित है पतिता पतितम, त्यक्त है त्यक्ता त्यक्तम। ठीक है बच्चों, तो पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग का ध्यान रखते हुए आपको ये फिल करना है। ठीक है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारी एक्सरसाइज है अन्यर प्रत्यय। अब अन्यर प्रत्यय भी आपको समझा दूं, फिर एक्सरसाइज करवानी है मुझे इसकी। तो अन्यर प्रत्यय जो है ना, तीनों लिंगों में सुन लो, इस प्रत्यय में शेष बेटा अन्नी अन्य रह जाएगा, र हट जाएगा आपका। अगर आपने ये तीनों लिंगों में याद कर लिया ना, अन्य, अनिया, अनियम, अणिये, अणिया, अणियम, इसी प्रकार रूप आएगा क्री धातु में करणीय, करणीया, करणीयम, और अगर ये न आता है चलनीय, चलनिया, चलनीयम। अगर आपने ये याद कर लिया ना इतना तीनों लिंगों में, तो आपका कोई भी क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता। तीनों लिंगों में आप याद कर लो, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग में चलना कैसे है। आइए अब चलते हैं अभ्यास कार्य में। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, मया उत्सवे हास्य कविता पठितव्या। अब पठ धातु है, तव्यत प्रत्यय लग गया। लत्या मम पत्रम पठनीयम, अब पठनीयम है यानी कि पठ धातु है अनियर। ठीक है, अस्माभि कर्तव्य पालनम करनीयम है, मैंने अभी आपको सिखाया, णी आ जाए या नी आ जाए, क्री धातु अनियर प्रत्यय। तव्या यथा समयम विद्यालयम गंतव्य, अब गम धातु है लेकिन प्रत्यय कौन सा है, तव्य, तव्यत प्रत्यय, तव्यत का त हटा दिया तभी तो गंतव्य बना। गुरुजना सदैव वंदनीय, वंद प्लस अनियर प्रत्यय। धैर्येन कार्यम कर्तव्यम, क्री धातु है तव्यत प्रत्यय है। पोषणीय पोष प्लस अनियर प्रत्यय, पठनीय पठ प्लस अनियर प्रत्यय। चलिए आगे है कोष्ठक में दिए गए प्रकृति प्रत्ययों को जोड़कर रिक्त स्थानों को पूरा करना है। अस्माभि अनुशासनम पालनीयम, पाल प्लस अनियर प्रत्यय लगा था तो हमने क्या करना था, अनियर हटा देना था, र हमने लगा दिया पालनीयम। सेवकेन फलानी, अब आ प्लस नी प्लस तव्यत प्रत्यय है तो आनी तव्यानी। उसके बाद पुस्तका नाम अध्ययनम करनीये, पिता पित्रा पुत्रा पालितव्या, तव्या पाठ है पठनीय, छात्रई गीतम गातव्यम, छात्रई गुरु नतव्य, युष्माभि वृक्षा आरोपितव्या।
अब है तव्यत प्रत्यय जोड़ते हुए, गम प्लस तव्य, अब जोड़ दो तव्यत प्रत्यय, त हटाओ पीछे का और गंतव्य लगा दिया, वक्तव्य लगा दिया, कर्तव्य लगा दिया, दातव्य लगा दिया, त्यक्तव्य, खादितव्य, द्रष्टव्य, पक्तव्य। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन में अन्य प्रत्यय तव्यत प्रत्यय के स्थान पर प्रयोग करना है आपको, अन्य तव्यत प्रत्यय के स्थान पर। अब विद विद्वदबी कविता रचितव्या, अब आपको रचितव्या की जगह रचनीया, मया पत्रम लेखितव्यम लेखनीयम, राष्ट्रगीतम गातव्यम नहीं गानीयम, तव्या पुस्तकम पठितव्यम नहीं पठनीयम, पातव्यम नहीं पानीयम, फिर कर, कर्तव्य नहीं आना अब करनीय आएगा, स्थातव्यम नहीं आना अब स्थानीयम आएगा, क्योंकि अन्य प्रत्यय लगा रहे हैं ना। त्यक्तव्य नहीं आएगा, व्यजनीय। ये नहीं है कि एक बार में आपको ये समझ में आ जाएगा, बार बार इस वीडियो को सुनिएगा, जो जो लिखकर प्रोवाइड करवाया है उसका अभ्यास अपनी कॉपी पर लिखकर कीजिएगा, तब जाके एक्सरसाइज सॉल्व कर पाएंगे। सिर्फ रटने से एक्सरसाइज नहीं आनी, मैं बार बार बता रही हूँ आपको। चलिए अब तद्वित प्रत्यय की तरफ आगे बढ़ती हूँ। दूसरा प्रत्यय, ये तो हमने बात कर ली कृत प्रत्ययों की, अब हमारे सामने खुल गया तद्वित प्रत्यय। ये वो प्रत्यय होते हैं बच्चों जो संज्ञा सर्वनाम शब्दों के साथ लगकर उसका रूप बदलते हैं। ठीक है, पहला है इसमें मतुप प्रत्यय। मतुप प्रत्यय में ध्यान से सुनना, अगर किसी शब्द के अंत में आपको इस प्रकार दिखाई दे रहा है ना, मान मति मत वाणवती वत, ये तीनों लिंगों में मैंने लिखकर दे दिया, पुल्लिंग में मान वान दिखाई दे, स्त्रीलिंग में मति वती दिखाई दे, मतवत दिखाई दे, तो समझ लेना वहां पर तद्वित प्रत्यय है। उसी प्रकार ऋणी प्रत्यय है, इस प्रत्यय का दूसरा नाम सुन लीजिए, इन प्रत्यय होता है, ऋणी। और इसका प्रयोग पता कैसे होता है, वाला वाली के अर्थ में, वाला वाली के अर्थ में इसका प्रयोग होता है। अगर अंतिम वर्ण इन होता है तो ऋणी प्रत्यय होता है। जैसे गुणीन, पुल्लिंग में तो गुणीन लग गया, स्त्रीलिंग में गुणिनी लग जाएगा, नपुंसकलिंग में गुणी, ई की मात्रा दीर्घ ई हो जाएगी, सॉरी छोटी ई की मात्रा इधर लग जाएगी। ठक प्रत्यय सुन लीजिए, इस प्रत्यय में कुछ नहीं करना, ठक प्रत्यय में संज्ञा शब्द के अंत में बस इक जोड़ देना है। जिस प्रकार आप वहां पर ऐतिहासिक वर्ड है, है ना, इक लगा होता है ना लास्ट में, यहाँ भी धर्म प्लस ठक प्रत्यय जोड़ेंगे तो धार्मिक बन जाएगा। तो प्रत्यय सुन लीजिए, जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं भाववाचक संज्ञा बनाने के लिए जिनका प्रयोग होता है, जैसे सुंदर से सौंदर्य है, बूढ़ा से बुढ़ापा, ये हमें पता है भाववाचक संज्ञाएं हैं। अब त्व प्रत्यय प्रयोग कैसे करना है, लघु प्लस त्व लघुत्वम, और हमेशा नपुंसकलिंग बनाने के लिए ही म का प्रयोग लास्ट में किया जाता है, और इसका प्रयोग होता भी हमेशा नपुंसकलिंग में ही है, ध्यान रखिएगा। त्व प्रत्यय। तल प्रत्यय है, तो तल प्रत्ययांत शब्द जो होते हैं वो स्त्रीलिंग शब्द होते हैं बच्चों, और इसमें टाप प्रत्यय लगता है। ठीक है, टाप प्रत्यय आगे स्त्री प्रत्यय में समझा दूंगी मैं। तल प्रत्यय ध्यान से सुन लो, शब्द है गुरु, उसमें तल प्रत्यय जोड़ दिया तो गुरुता, यानी कि आपको यहाँ पर तल का त जो पीछे शेष रह जाता है ना, उसमें भी स्त्रीलिंग बनाने के लिए टाप प्रत्यय का बड़ा आ जोड़ देना है, गुरुता। लघु प्लस तल लघुता। ठीक है, <clears throat> आगे देखते हैं एक्सरसाइज इसकी, तो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा आपको। आइए इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करें। ये है, चलो स्त्री प्रत्यय भी पढ़ लीजिए, टाप और डीप प्रत्यय जो आपको आज मैं बता दूं, ये दो मेन प्रत्यय हैं। टाप प्रत्यय जिसमें मैंने आपको बता दिया पीछे क्या जोड़ना है, बड़ा आ जोड़ना है, और डीप प्रत्यय में ई। अब आप देखें आगे मैंने आपको बताया हुआ है स्त्री प्रत्यय में कि पुल्लिंग शब्दों को जब भी स्त्रीलिंग बनाना है तो स्त्री प्रत्यय का प्रयोग होता है, जिसमें पहला टाप प्रत्यय है। अकारांत पुल्लिंग शब्द दिए हों, जिस अकारांत पुल्लिंग शब्द होता है वृद्ध है, द वृद्ध, द में अ का साउंड आ रहा है पीछे तो अकारांत है ये, तो वृद्ध में टाप प्रत्यय अगर मैं बड़ा आ जोड़ दूं तो वृद्धा बन जाएगा। डीप प्रत्यय में क्या होता है, रिकारांत और नकारांत शब्दों में डीप प्रत्यय का प्रयोग होता है। अब मान लो दात्री वर्ड था, उसमें त्र था और डीप का ई था, तो दात्री वर्ड बन गया, यानी कि दीर्घ ई का प्रयोग किया गया, दीर्घ ई का प्रयोग किया गया। प्रियवादिन शब्द है, नकारांत शब्द है, यानी कि उसके एंड में न आ रहा है, उसमें डीप प्रत्यय जोड़ दोगे तो बड़ी प्रियवादिनी बन जाएगा। कुछ नहीं है, बहुत ईजी है। चलिए एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं अब इसकी। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पुरुष एव श्रेष्ठ अस्ति। मतु प्रत्यय मैंने समझा दिया आपको, चरित्र में क्या हो जाएगा, क्या होगा। अब मतु प्रत्यय अभी समझाया मैंने आपको, वाला वाली के अर्थ में मतु प्रत्यय का प्रयोग होता है, यानी कि मत शेष रह जाएगा पीछे, राइट। लेकिन अब आपको ये देखना है कि चरित्र पुरुष है एक श्रेष्ठ है, पुरुष अस्ति। अब यहां पर क्या लग जाएगा, चरित्रवान, अकारांत शब्द है ना, तो यहां पर चरित्रवान लग जाएगा। एतेषु बालकेशु कै बुद्धि प्लस मतुप प्रत्यय लगा है, अब यहां पर क्या लग जाएगा, मान, बुद्धिमान, है ना, तो बुद्धिमान हो गया। मूल रूप तो इसका मतुप प्रत्यय इकारांत शब्द है, ये बुद्धि इकारांत, ई की आवाज है ना इसमें। यह अब गुण प्लस मतुप है तो गुणवान भवती, नरातम श्रेष्ठ मन्यन्ते। अब धैर्य प्लस मतुप है, अब धैर्य, अब धैर्य में मतुप प्रत्यय लगा है तो यहाँ पर बन गया धैर्यवंत, ठीक है, धैर्यवंत। चलिए आगे, राघव अति शक्ति प्लस मतुप लगा शक्तिमान, वीरा अभ्युदय क्षमावान। उसके बाद आ जाइए फल प्लस ऋणी वृक्षा संति, अब कौन सा लगेगा, ऋणी प्रत्यय लगा है तो यहाँ पर हम फलीनय, ऋणी प्रत्यय आपको समझाया था, ऋणी प्रत्यय इन शेष बच जाता है पीछे, यानी कि न लगा देंगे तो फलीनय। विहानय परिश्रमी विद्यार्थी प्लस ऋणी प्रत्यय, तो यहाँ पर विद्यार्थी, विद्यार्थी ई बड़ी दीर्घी। सत्यम एव उक्तम, सुखार्थ प्लस ऋणी प्रत्यय लगाया है तो सुखार्थी न बन गया, गुण प्लस ऋणी लगाया गुणी न बन गया, एते पक्ष प्लस ऋणी लगाया पक्षी न बन गया, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, कोष्ठक में दिए गए प्रकृति प्रत्यय को जोड़कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। अब जीवने विद्याया अति महत्व मह, महत्व प्लस त्व है, अब महत्व प्लस त्व यानी कि आपको यहां पर क्या कर देना है, महत्वम।
प्रकृते रमणीय प्लस तल प्रत्यय जोड़ दिया। अब तल प्रत्यय जोड़ने के लिए ता शब्द लास्ट में जुड़ता है, रमणीयता। रामस्य वीर प्लस तल, तल में आपको पता है ता शब्द एंड में जुड़ता है, वीरता। मूर्ख प्लस तल मूर्खता। चंचल प्लस अगर त्व प्रत्यय लास्ट में लगाना है, त्व जुड़ने के बाद शब्द नपुंसकलिंग एक वचन में बनेगा तो क्या बनेगा, चंचल त्व बन गया। ठीक है, प्रकृति प्रत्यान योजित्वा रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। टाप प्रत्यय लगाना है, कुछ भी नहीं करना, बड़े आ की मात्रा लगाते चले जाना है और डीप प्रत्यय में बड़ी ई की मात्रा लगा देनी है। तो बालिका क्रीड़ायाम कुशलास्ति, सेविका, सरला, पितामही और लौकिकी। फिफ्थ क्वेश्चन है, प्रकृति प्रत्यय को जोड़कर लिखना है, तो आपको पता ही है सप्ताह प्लस ठक प्रत्यय। अब ठक प्रत्यय आपको समझाया था, ठक यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन भाववाचक संज्ञाओं को परिवर्तित करना है तो इक लास्ट में लगा देना है। नगर प्लस ठक नागरिक, संस्कृति प्लस ठक सांस्कृतिक, समाज प्लस ठक सामाजिक, शक्ति प्लस मतुप प्रत्यय है। अब मतु प्रत्यय आपको बताया गया, मतु प्रत्यय कैसे लगाना है, मान लगाना है, वान लगाना है, तो शक्ति के साथ वान नहीं, शक्ति मान लगेगा। ठीक है, तो शक्ति मान लगा दिया। उसके बाद है उसी प्रकार मंत्र प्लस ऋणी वर्ड है एक, तो मंत्री वर्ड बन गया है ना। रूप प्लस मतुप है तो रूपवान हो गया। क्लियर? चलिए आगे, क्री प्लस तव्यत तो ये बन गया कर्तव्य, गम प्लस तव्यत गंतव्य, दृश प्लस अन्यर प्रत्यय दर्शनीय, चरित्र प्लस मतुप चरित्रवान, कुमार प्लस दीप कुमारी और देव प्लस दीप देवी। तो यहां पर आपका चैप्टर टेन होता है कंप्लीट। Anandam Sanskrit व्याकरण जिसके भी पास है उसका चैप्टर टेन कंप्लीट कर दिया है। प्रत्यय समझाकर कोई भी डाउट रह जाता है तो अगली वीडियो में जरूर कोशिश करूंगी उस डाउट को क्लियर करने की। अब बता दीजिएगा आपको अगली वीडियो कौन सी चाहिए व्याकरण की, मैं वही लेकर आपके सामने प्रस्तुत हो जाऊंगी। ठीक है students, till then take care, good bye.